रेंटारो जो एक अनलकी बंदा होता है, क्योंकि इसको 100 लड़कियों ने रिजेक्ट मारा होता है, इसलिए God of Love इसको 100 गल्फरेंड पटाने का पावर देता है, कि तुमसे 100 लड़कियां सच्चा प्यार करेंगी, लेकिन कहानी में ट्विस्ट तब आ जाता है, जब रेंटा होता है एक कोने में, जहां हमारा हीरो एक लड़की आसाकावा को परपोज मार रहा होता है, कि मैं तुम्हें बहुत पसंद करता हूँ, इसलिए प्लीज गो आउट विथ मी, इस पर आसाकावा जावाब देती है, आईजो तुम फ्रेंडली हो और चैयरफुल भी, साथ में तुम एकदम स्ट्रेट फॉरवर्ड हो, इसी कारण मैं भी तुम्हें पसंद करती हूँ, लेकिन तुम्हें डेट करने के आईडिया से ही मुझे उल्टी आ रहा है, तो इसी के साथ हमारे भाई का गंदा वाला कट जाता है, और रोमैंस भी वहीं पर मर जाता है, अब नेक दोनों एक दूसरे इसको देखोगे, तो दोनों को शौक लगेगा, अब रेंटारो पूछने लगता है, कि मैं जब अपनी सोलमेट से हाई स्कूल में मिलूँगा, तो रोमैंस होगा ना, इसके जवाब में गौड बोलता है, बिल्कुल लेकिन तुम्हें पूरे यह सुनकर रेंटारो बहुत खुश हो जाता है, और साथ में गौड को धमकी देता है, अगर यह सब जूट निकला तो मैं तुम्हारा टेंपल जला दूँगा, अब नेक्स्ट सीन में रेंटारो हाई स्कूल में होता है, और यह अपनी क्लास को ढून रहा होता है, तब ही चलते चलते दो लड़कियों से टकरा जाता है, और जब वो दोनों रेंटारो को देखती है, तो गौड का बताया हुआ फेनोमेना होता है, अब रेंटारो समझ जाता है कि यह दोनों उसकी सोलमेट है, फिर रेंटारो उठकर दोनों को मदद के लिए अपना हाथ बढ़ता तब ही लाल बालों वाली लड़की को एक आइडिया आता है और वो एक्टिंग करती है कि मेरे पैर में मोच आ गया है, तो क्या तुम मुझे नर्स आफिस तक छोड़ दोगे? दोनों को इतना पास देखकर पीले बालों वाली लड़की आधा सच बोलती है, ऐसा नहीं है कि मेरे पैर में भी मोच है, क्योंकि मुझे तुम्हारे गले लगना है, इस पर रेंटारो ओवर रियक्ट करता है, कि मैंने शुरू में ही अपने सोलमेट को हर्ट कर दिया, इसके पीले बालों वाली अपना नाम हनाजोनो हकारी बताती है, और पीले बालों वाली अपना नाम इंडा कराने दोनों भी क्लास वन फोर में होते हैं, इसके बाद वहाँ पर कुछ लड़कियां बोलती हुई जा रही होती है, कि अगर कोई फॉर लीफ कोबर फ्लावर किसी को दे और अपने साथ डेट पर जाने के लिए पूछे, तो इसमें 100% सक्सेस होने का चांस होता है, ये बच्चो वाली कहानी सुनकर इंडा और हाना उस फ्लावर को ढूंडने के लिए भाग जाती है, अब क्लास खत्म होने के बाद का सीन दिखाया जाता है, जहां रेंटारो उन दोनों लड़कियों के बारे में सोच रहा होता है, तब ही वो विंडो से देखता है कि वो दोनों लड़कियां 4 लीफ फ्लावर ढूंड रही है, फिर रेंटारो को रियलाइज होता है कि ये दोनों मेरे लिए इतनी महनत कर रही है, तो वो भागता हुआ उनके पास जा इंडा वहां से भाग जाती है, तब ही पीछे से हाना आ जाती है, तो रेंटारो उसको भी ड्रिंक देता है, इस पर हाना अपना IQ 669 लगाती है, और रेंटारो को कहती है, मुझसे ये ड्रिंक खतम नहीं होगा, तो क्या तुम थोड़ा पीने में मदद करोगे, जिस पर रे रेंटारो को इंडायरेक्ट किस नहीं कर पाई, ये देखकर रेंटारो हाना को रुमाल देता है, तो क्या तुम तुम मेरे साथ डेट पर चलोगे, इस पर रेंटारो खुशी से रोने लगता है, कि किसी लड़की ने मुझसे डेट के लिए पूछा, फिर वो भी कुछ बो लड़ने लगती है कि तुमसे इतना फास्ट प्रोग्रेस करने के लिए किस ने कहा था। फिर इंडा भी रेंटारों से कहती है तुम मेरे साथ इतनी बुरी तरह से डेट पर जाना चाहते हो तो मैं तुम्हारी गर्लफ्रेंड भी बन सकती हूँ। कि वो किस को चुने इसलिए वो गौड के पास जाता है और पूछता है कि जिसके दो सोलमेट होते है वो इस सिचुएशन में क्या करते है जिस पर गौड बोलता है ऐसे सारे लोगों के एक ही सोलमेट होते है लेकिन तुम्हारे जन्म के वक्त मुझसे एक गलती हो गया था उस साथ बहुत बुरा होता है और वो मर जाते हैं ये सुनकर रेनटारों कहता है तो आपके कहने का मतलब है अगर मैं उन दोनों में से किसी एक को चुनता हूँ तो दूसरी मर जायेगी गॉड कहता है हाँ एकदम सही समझे हो इस पर रेनटारों का और दिमाग खराब हो जाता है, फिर वो अपना दिमाग लगाता है, कि मैं दोनों को पहले reject कर दूँगा, और अलग-अलग करके propose करूँगा, और दोनों को समझा दूँगा, कि मैं उसको hurt नहीं करना चाहता था, अब हम सुबह का scene देखते है, जहां रेंटारों दोनों लड़कियों के सा क्योंकि तुम दोनों ही best हो, इसलिए please मेरे साथ date पर चलो, मैं अपना खून पसीना बहा दूँगा, लेकिन तुम लोगों को दुनिया की सारी खुशियां दूँगा, इसके बाद रेंटारों दोनों को four leaf flower देता है, जो इसने रात भर में ढूंडा था, ये देखकर इंड ब्लीड हो जाता है, फिर हाना बोलती है, मैं तुम्हारे साथ date पर चलोंगी, क्योंकि तुम्हारे अलावा मुझे नहीं लगता है, कि मैं किसी और को प्यार कर पाऊंगी, हाना को देखकर इंडा भी तुरंट एगरी कर जाती है, इंडा को इतना जल्दी बदलता देखकर ह यहां वो बोल रहा होता है, कि आज मैं अपनी गर्ल्फरेंड के साथ स्कूल जाने वाला हूँ, जो मेरा हमेशा से सपना रहा है, इसके बाद वहाँ पर दोनों लड़कियां आ जाती है, जिसे देखकर रेंटारों का खुशी का ठिकाना नहीं होता है, तभी हाना एक स्टे आगे बढ़ते हुए रेंटारों से बोलती है, आज वेदर कितना अच्छा है ना, और उसका हाथ पकड़ लेती है, जिससे रेंटारों का सिस्टम हिल जाता है, क्योंकि उसको हाना का सौफ्ट हैंड फील हो रहा था, इसके बाद रेंटारों आगे बढ़ते हुए इंदा क हाथ पकड़ लेता है जिससे उसका भी सिस्टम हिल जाता है फिर तीनों एक दूसरे को फील करते हुए स्कूल पहुंच जाते हैं जहां एक स्टूडेंट हॉल में भाग रहा था जिसका पीछा वाइस प्रेसिडेंट कर रही थी अब हमें वाइस प्रेसिडेंट के बारे में पता चलता है कि अगर कोई हॉल में दौड़ता हुआ दिख जाता है तो उसको वाइस प्रेसिडेंट पकड़ कर फ्रेंच किस कर देती है जो की emotionally और physically torture होता है इसके बाद topic को change करते हुए हाना पूछती है रेंटारों तुमने पहले किसी को किस किया है जिस पर नल्ला जवाब देता है नहीं किया है क्योंकि तुम लोग ही मेरी पहली girlfriend हो जो सुनकर दोनों लड़कियां सोचने लगती है मतलब जो सबसे पहले रेंटारों को अप्रोच करेगा उसका first kiss मिलेगा अब lunch break का scene दिखाया जाता है जहां रेंटारों और उसकी दोनों girlfriend खाना खा रहे थे दोनों लड़कियों ने रेंटारों के लिए lunch बना कर लाया था जो खाकर रेंटारों बड़ा खुश था इसके बाद हाना first kiss पाने के लिए रेंटारों को साथ में चौकलेट खाने को बोलती है उन दोनों का माहौल बनता देखकर इंडा बीच में आ जाती है जिससे हाना का plan fail हो जाता है फिर इंडा first kiss पाने के रेंटारों को mouth to mouth CPR देने वाली होती है लेकिन तभी हाना आकर अपने संतरे से इंडा दूर धका दे देती है जिससे इंडा का भी plan fail हो जाता है अब रेंटारों दोनों से पूछता है तो तुम लोग मुझे किस करने का try कर रहे थे जिस पर दोनों embarrassed हो जाते है तब रेंटारों दोनों से बोलता है मेरे पास इसका एक solution है जिससे हम में से किसी को पता नहीं चलेगा कि किस को first kiss मिला फिर रेंटारों अपना idea समझाता है कि तुम दोनों इस spot पर खड़ा हो जाना और मैं उस समय headphone से full volume में गाना सुनता रहूंगा फिर तुम लोग dice roll करना और अपना position change करते रहना उसके बाद जब तुम लोग ready हो जाओ तो मुझे message करना उसके बाद मैं dice roll करूंगा और अगर on number आया तो मैं right में जाऊंगा और even number आया तो मैं left जाऊंगा फिर हम तीनों mask लगाए रहेंगे इससे किसी को पता भी नहीं चलेगा किसको first case मिला रेंटारों का ये plan तो बहुत बक्वास होता है अब हम देखेंगे कि ये fail कैसे होगा तो पहला try में ये हाना के संतरे पकड़ लेता है जिसके कारण ये लोग फिर से try करते है दूसरी बारी में एक बिल्ली इंडा के heaven को सर्च करने लगता है जिसको इंडा रेंटारों समझ जाती है और उसके third leg पर attack कर देती है इसके बाद ये लोग बार बार try करते है लेकिन हर बार fail हो जाते है तब इंडा बोलती है ये idea ही एकदम बेकार था जिस पर हाना बोलती है तुम मेरे रेंटारों को गलत नहीं बोल सकती हो इस पर इंडा बोलती है रेंटारों मेरा है और ऐसे ही दोनों लड़ने लगते है तब रेंटारों दोनों लड़कियों से बोलता है कि तभी पीछे से उसको इंडा पकड़ लेती है और हाना विंडो से सबको बोलने लगती है हमने परवर्ट टीचर को रंगे हाथों पकड़ लिया है ये सुनकर वाइस प्रेसिडेंट वहां से भाग जाती है अब दोनों लड़कियां रेंटारों से पूछती है तुम ये क्य देने से अच्छा तुम इसको दे दो दोनों लड़कियां ये एक दूसरे की तरफ फिंगर करके बोल रही थी अब रेंटारों उन दोनों को अपना सैक्रिफाइस देता देखकर उनके गले लग जाता है और तभी इसके दिमाग में थ्रीसम का आइडिया आता है फिर ये द दोनों को फिर से लड़ता देखकर रेंटारों कहता है तुम लोग साथ में पड़ो वैसे भी हम लोगो ने साथ में किस शेर किया है जो सुनकर दोनों इंबरास हो जाती है इसके बाद रेंटारों अपने लिए बुक ढूनने लगता और जब इसको एक बुक पसंद आता है तब ही यहाँ पर थर्ड वाइफू की इंट्री हो जाती है इसका नाम योशी मोटो शिजुका होता है अब हम आगे देखते हैं कि शिजुका को लोगों से बात करने में प्रॉब्लम होता है इसलिए वो अपने बुक से रेंटारो को बताती है कि वो यहाँ पर लाइब्रेरियन है इसके बाद वो रेंटारो से पूछती है कि तुम यहाँ पर क्या ढूण रहे हो जिस पर रेंटारो बताता है कि वो नोवेल ढूण रहा है और उसका फेवरेट जनर रोमैंस है तो क्या वो उसको कुछ good ending novel recommend कर सकती है जिसके बाद Shizuka बहुत सारे book लाकर रख देती है जो देखकर rentaro shock हो जाता है इस पर Shizuka माफी मांगते हुए बोलती है कि तुम्हें जो book पसंद आ रहा है तुम वो ले सकते हो ये सुनकर rentaro कहता है तुमने इतनी महनत से मेरे लिए books को ढूंडा है तो मैं ये सारे ले जाऊंगा लेकिन हम थोड़ी देर बात देखते हैं कि rentaro के पास ID card ही नहीं होता है और बनने में एक week का समय लगेगा इसलिए वो अभी किसी भी book को नहीं ले जा सकता है ये बात जानकर rentaro बहुत उदास हो जाता है उसे ऐसा देखकर शिजुका अपना personal book उसको देती है इसलिए rentaro उसको शुक्रिया कहता है अब सीन rentaro के घर पर shift होता है जहां वो शिजुका के book को पढ़ने जा रहा होता है जिसका नाम circle love story होता है फिर हमें बताया जाता है कि ये कहानी एक princess और knight की है जहां एक बार princess पर dragon attack कर देता है लेकिन वहाँ पर knight आ जाता है और उसे बचा लेता है पर खुद घायल हो जाता है जिसको princess हिल कर रही होती है ऐसे ही दोनों की आखें मिलती है और अपने status को side में रख कर दोनों एक दू को बदलने का इसी के साथ circle love story का part 1 खत्म हो जाता है और rentaro कहानी को अपने life से relate करने लगता है अब अगले दिन classroom का scene दिखाया जाता है जहां शिजुका अपने साथ circle part 2 लेकर आई होती है तब उसको rentaro good morning कहता है जो सुनकर शिजुका घबरा जाती है rentaro उसके bag में second part को देख लेता है इस पर शिजुका हिम्मत जुटा कर उसे book का second part दे देती है जो देखकर rentaro बोलता है मैं आगे की कहानी जानने के लिए मरा जा रहा था इसके बाद rentaro रिपे करने के लिए शिजुका को ड्रिंक के लिए ले जाता है फिर दोनों bench पर बैठ कर ड्रिंक पी रहे होते हैं और rentaro बता रहा होता है कि मुझे ये book बहुत पसंद आया और कहानी भी एकदम मस्थ है ये सुनने के बाद शिजुका बताती है कि ये मेरा favorite book है और मैं इसे बहुत पहले से पढ़ रही हूँ जिस पर rentaro कहता है हाँ ये समझ में आता है जैसे तुम बात करती हो तुरंत पेज को पलट कर एकदम exact line पर हाथ रखती हो ये बहुत cool लगता है जो सुनने के बाद अब next day का scene दिखाया जाता है हम लोग देखते हैं कि शिजुका बुक का part 3 लेकर आई होती है और अंदर से बहुत खुश होती है लेकिन rentaro उसके पास आता ही नहीं है ऐसे ही दिन भी जाते हैं लेकिन rentaro नहीं आता है और शिजुका उदास होकर hall में चल रही होती है तब ही अध्यान प्रेंटaro और उसकी दो girlfriend पर जाता है जो bench पर बैठ कर energy share कर रहे होते है ये देखकर शिजुका बहुत जादा ही sad हो जाती है और मन में कहती है मैं कुछ expect ही क्यों कर रही थी इसके बाद हमें शिजुका का past self दिखाया जाता है जहां पर सारे student उसे घेर कर बोल रह होते हैं कि तुम normal बात क्यों नहीं कर सकती हो फिर scene cut होता है उसके घर पर जहां उसकी mom भी डाट रही होती है कि तुम उस book के साथ ही क्यों लगी रहती हो कम से कम कुछ तो बोलो पागल लड़की अब हम present में आ जाते हैं जहां पर शिजुका बोल रही होती है कि मेरे जैसे कोई बातें क्यों करेगा इसके बाद हम शिजुका को library में देखते हैं जहां पर रेंटारो आ जाता है और उसका phone मांगता है फिर रेंटारो उसके phone में TTS software डाउनलोड कर देता है और आगे बताता है कि इसमें text डालने पर खुद voice निकलेगा फिर रेंटारो उसमें circle love story का e book निकला ही नहीं है तो इसका मतलब है रेंटारो ने खुद इतनी मेहनत से हर word को type किया है अब रेंटारो बोलने लगता है कि मैं ये imagine भी नहीं कर सकता हूँ कि तुम्हारे लिए बोलना कितना मुश्किल होता होगा और मैं तुम्हें बात करने के लिए ऐसे force नहीं कर सकता ह इसके बाद रेंटरों कहता है अब चलो मुझसे बात करने की कोशिश करो जिस पर शिजुका पहला शब्द रेंटारो से कहती है वो होता है I love you फिर वो माफी मांगती और बोलती है तुम्हें अंसर देने की कोई जरूरत नहीं है मैं बस अपना feeling बता देना चाहती थी अब बैगराउंड में सरकल लव स्टोरी का सीन भी चल रहा होता है जहांपर नाइट प्रिंस से बोलता है अगर फेथ हमारे रास्ते में आएगा तो हम रास्ता ही बदल लेंगे इसके बाद हम next सीन में देखते हैं जहांपर रेंटारों अपनी दोनों गर्ल्फरेंड से पर्मि कर रहे हो तुम तो बहुत ज्यादा काइंड हो रेंटारों अब इसी के साथ रेंटारों का लव ट्रेंगल से लव रेक्टेंगल पर शिफ्ट हो जाता है हम देखते हैं कि रेंटारों शिजुका को अपनी दोनों गर्फरेंड से इंट्रोड्यूस कराता है फिर वो हकारी सीन आता है तो पैरों का रियक्शन ऐसा होता है और जब कोई डरावना सीन आता है तो पैरों का ऐसा रियक्शन होता है ये सुनने के बाद शिजुका मन में बोलती है कि मुझे कोई आईडिया नहीं था कि मैं ऐसे भी करती हूँ अब रेंटारों आगे बोलता है क्यूट च अपने बालों को ऐसे करती है जो की बहुत प्यारा लगता है ये सब बातें बोलकर रेंटारो तीनों को एंबेरेस कर देता है आगे फिर वो बोलने लगता है जब हमने फर्स्ट टाइम किस किया था तो कराने ने तो अपना सास ही रोक दिया था और हकारी ने अपना मुह ही फूला लिया था ये सुनकर शिजुका पूछती है क्या तुमने किस कर लिया है जिस पर रेंटारो एगरी करता है जो जानने के बाद शिजुका शांत हो जाती है और फिर माफी मांगती है कि मेरा मांसिक संतुलन थोड़ा बिगड गया था इस पर हकारी पूछती है क्या तुम्हें भी रेंटारो को किस करना है इसका जवाब देते हुए शिजुका कहती है कि नहीं ये मेरा डेस्टिनी है शादी से पहले एकदम शुद्ध रहना है अब सिन कट होता है लंच टाइम में जहां सब लोग खाना खा रहे होते हैं हकारी और कराने रेंटारो को खाना खिलाते हुए लड़ रही होती है वही शिजुका एकदम चुपचाप बैठी होती है जो देखकर रेंटारो बोलता है मुझे शिजुका को इन लोगों के साथ घुलना मिलना सिखाना होगा इसके बाद रेंटारो लड़कियों को एक गेम खेलने के लिए बोलता है जिसका नाम होता है Old Made इस गेम में होगा यही कि विनर है वो लूजर को गुदगुदी करके हसाएगा ये गेम खिला कर रेंटारो का आइडिया ही होता है सबका true self को बाहर निकालना पर आपस में दोस्ती करवाना ये बात जानते ही सारी लड़कियां excited हो जाती है अब हम first round देखते हैं जिसका विनर रेंटारो होता है और लूजर कराने होती है और वो बोल रही होती है कि तुम मुझे जीतना भी हसाओ मैं नहीं हसने वाली लेकिन वह पहले से ही हस रही होती है इसके बाद रेंटारो जब गुदगुदी करने लगता है तो पहले कराने कंट्रोल कर लेती है लेकिन बाद में जमीन पर लेट जाती है और एरोटिक एक्स्प्रेशन दे रही होती है अब second round देखते हैं जिसमें winner फिर से रेंटारो होता है और loser इस बार हकारी होती है जोकी इतना excited होती है कि अपना उपर का परदा हटाने वाली होती है फिर जब रेंटारो गुदगुदी करने लगता है तो वो पूरे मजề ले रही होती है जिसके कारण पानी निकलने ही वाला था इसके बाद third round देखते हैं जिसका winner रेंटारो और लूजर शिजुका होती है रेंटारो मन में सोच रहा होता है कि मैं देखना चाहता हूँ कि शिजुका कैसे हंसती है लेकिन जब वो उसे गुदगुदी करता है तो रिजल्ट सेम ही होता है शिजुका मैसेज से ही बोल रही होती है कि मुझे बहुत हंसी आ रहा है लेकिन आवाज एकदम कुछ नहीं हो रहा होता है अब ये सब देखकर हकारी और कराने सोच रहे होते है कि रेंटारो अभी तक नहीं हा रहा है और मुझे उसको गुदगुदी करके उसके बॉड़ी को फील करना है लेकिन उसके लिए पहले मुझे गेम जितना होगा फिर फोर्थ राउंड देखते है जिसका लूजर रेंटारो होता है और विनर शिजुका होती है और बाकी दोनों लड़कियां पीछे डिप्रेस होती है फिर जब गुदगुदी करने की बारी शिजुका की होती है तो वो बस रेंटारो को अपने उंगली से टच कर रही होती है जिस पर रेंटारो बोल रहा होता है कि मुझे सच में बहुत गुदगुदी हो रहा है ऐसे शिजुका को करता देखकर हकारी सोच रही होती है कि उसकी शाई और थोड़ी सी डरपोक नेचर रेंटारो को अट्रैक्ट करती है अगर मैं ऐसे करूंगी तो मैं भी क्यूट लगूंगी लेकिन शिजुका एकदम नेचुरल है जिससे मैं कंपेर भी नहीं कर सकती हूँ दूसरी तरफ कराने पूरा शांत होती है इसके बाद रेंटारो बोलता है मैं इतना हसा हूँ कि मुझको टॉयलेट जाना पड़ेगा और वो वहाँ से चला जाता है अब यहाँ पर हवा चलने लगता है और हम देखते हैं कि वार स्टार्ट होने वाला था कराने गुस्से में शिजुका से बोलती है तुम्हारी प्रॉबलम क्या है हमारे सामने तुम रेंटारों से डिस्टेंस क्यों बना रही हो मुझे पता है तुम्हें भी रेंटारों को गुदगुदी करना था तो फिर तुम स्टुपेड की तरह क्यों एक्ट कर रही हो इस पर हकारी बोलती है शायद इसलिए क्योंकि तुम बहुत डरावनी हो जो सुनकर कराने कहती है क्या मैंने कभी किसी पर चिलाया है जो मैं इतनी डरावनी हूँ अब शिजुका रिप्लाई देती है कि तुम दोनों रेंटारों की पहले से गर्ल्फरेंड हो और मैं अभी नहीं हूँ इसलिए मैं डिस्टेंस रखती हूँ जो सुनने के बाद कराने कहती है यही तो मैं कह रही हूँ कि तुम रेंटारों की गर्ल्फरेंड हो तो अभी हेजिटेट करने की कोई जरूरत नहीं है फिर कराने लड़ने लगती है कि तुम फाइट बैक क्यों नहीं करती हो और हकारी उसके गुसे को शांत करा रही होती है इसके बाद शिजुका हिम्मत जूटा कर बोलती है कि मैं सच कहूँ तो मुझे बहुत डर लग रहा है जो सुनकर कराने रोने जैसा फेस बना कर कहती है क्या मैं सच में इतनी डरावनी हूँ जिस पर शिजुका कहती है मेरा वो कहने का मतलब नहीं था मेरा डर ये है कि मैं क्या तुम दोनों के साथ इक्वल स्टैंड कर पाऊंगी अगर मैं हकारी की बात करूँ तो उसके पास एकदम लेडी लाइक और फिजिकल चारम है और वही कराने के पास facial expression और confident है जिसके सामने मैं कुछ भी नहीं हूँ ये सुनने के बाद कराने कहती है ऐसा बात नहीं है तुम्हारे पास भी good quality है जैसे तुम gentle हो और फिर कराने माफी मांगती है उसको इतना सुनाने के लिए इसके बाद हकारी रहती है चिंता मत करो रेंटारो को तुम्हें पसंद करने के लिए हजारों point होंगे ऐसे ही सब के गीले शिक्वे मिट जाते है और फिर सब में बनने लगता है खिडकी से ये देखकर रेंटारो बहुत खुश था क्योंकि वो जान बूच कर वहां से बाहर गया था अब रेंटारो फिर से सब लोग के पास आता है तब ही कराने उसके पास जाती और बोलती है वो उंगली वाला count नहीं होगा इसलिए शिजुका फिर से गुदगुदी करेगी इसके बाद शिजुका हिम्मत करके रेंटारो से कहती है कि मुझे भी तुम्हे किस करना है और वो सुद सकाहारी वाला बात जूट था जो सुनकर रेंटारो कहता है हाँ मुझे पता ही था फिर यहाँ पर romantic moment आ जाता है जो हम सिंगल लोगों को नहीं देखना चाहिए और जो सिंगल नहीं है वो लोग देख सकते हैं इसके बाद हकारी भी कहती है कि मुझे भी तुम्हे किस करना है और फिर इनका भी moment हो जाता है अब सिर्फ बचती है कराने जो थोड़ी देर पहले शिजुका को ज्यान पेल रही थी कि तुम्हें hesitate नहीं करना है और सिधा सब कुछ बोल देना है वो खुद रेंटारो को कुछ नहीं बोल पा रही होती है लेकिन रेंटारो तो अपनी girlfriend को अच्छे से जानता है इसलिए वो खुद कराने से कहता है कि मैं तुम्हें किस करना चाहता हूँ इस एपिसोड की शुरुआत में हम देखते हैं कि सारे student test का result देखने के लिए जमा होते हैं वही हम रेंटारो की तीनो girlfriend को देखते हैं जो बोल रही होती है कि क्या रेंटारो अपने mobile के बिना एक पल नहीं रह सकता है जो वो class में दुबारा गया है फिर हम थोड़ी देर पहले का scene देखते हैं जहां रेंटारो लड़कियों से बोल रहा होता है कि मुझे अपना mobile लाने जाना है क्योंकि उसमें तुम लोगों का photo है जो मेरे लिए सबसे ज्यादा जरूरी है यहीं बातें सोचकर तीनों बहुत खुश होती है अब next scene में देखते है कि रेंटारो क्लास में आ गया होता है और उसे mobile भी मिल जाता है तभी रेंटारो की नजर एक लड़की पर जाता है जो क्लास में बैठी होती है जिसे देखकर वो कहता है इसका नाम तो AI है फिर रेंटारो उसके पास जाता है और पूछता है कि क्या तुम्हें टेस्ट का result देखने नहीं चलना है इस पर AI कहती है कि result देखना बेकार है क्योंकि मेरा ही top score होगा ये वो रेंटारो की तरफ देखकर बोल देती है जिसके कारण बिजली चमकता है और fourth waifu confirm हो जाती है इसके बाद क्लास रूम में थोड़ी देर के लिए सननाटा हो जाता है फिर रेंटारो बोलता है चलो हम लोग साथ में result देखने चलते हैं अब हम अगले सिन में result दिखते है जहां रेंटारो के ग्रुप में हकारी सबसे तेज होती है उसके बाद शिजुका और कराने रेंटारो दोनों ही नल्ले होते है इसके बाद रेंटारो AI का result देखा है जो की first होती पूरे full score से इसके बाद रेंटारो अपनी तीनों गर्ल्फरेंट से पूछता है क्या तुम लोग AI के बारे में जानते हो इस पर हकारी कहती है क्या वह हमारे क्लास में पढ़ती है शिजुका कहती है मैंने तो उससे कभी बात ही नहीं किया है तब ही कराने कहती है मैंने उसके बारे में रियूमर सुना है कि वह किसी भी सवाल का जवाब दे सकती है और वो highly advanced AI है अब next sin biology lab का दिखाया जाता है जहां सारे student को practical करना था और फ्याज के epidermal cell को देखकर draw करना था वही हम देखते हैं रेंटारो और AI एक ही ग्रुप में होते हैं फिर रेंटारो माइक्रोस्कोप लाने जाता है और AI को देखकर सोच रहा होता है मेरी तीनों girlfriend cute है लेकिन AI थोड़ी ज्यादा elegant और सुन्दर है जब रेंटारो माइक्रोस्कोप लेकर आता है तो वो देखता है कि AI notebook से ही copy कर रही होती है जिसे देखकर भबोलता है कि हमें practical करना चाहिए ये सुनने के बाद AI कहती है scientist ने हमें पहले ही books में explain कर दिया है तो practical करके फिर से उसे करना एकदम बेकार काम है AI से ये explanation सुनने के बाद पर रेंटारो कहता है ये तो सच में AI है इसके पास कोई emotion ही नहीं है अब हम देखते रेंटारो प्याज काट रहा होता है तभी उसका हाथ कट जाता है इसलिए वो अपने finger को पानी से धो रहा होता है तभी AI कहती है ये करना बेकार है और रेंटारो को finger जाओ दे देती है और बोलती है saliva में anti-microble agent होते है जो कि तुम्हारे कट को hill कर देगा अब biology class खत्म हो जाता है जहां साब लोग hall में चल रहे होते हैं वहीं रेंटारो AI को मदद करने के लिए thanks करता है जिस पर AI कहती है कोई बात नहीं जिसके बाद रेंटारो बोलने लगता है कि मुझे फिर भी तुम्हें repair करना है चलो मैं तुम्हें drink पिलाता हूँ तो इस पर AI बोलती है मुझे नहीं चाहिए उसमें soda होता है जो कि hydration के लिए अच्छा नहीं होता है फिर रेंटारो direct point पर बोलता है कि अगर तुम्हें कोई दिक्कत नहीं है तो मैं तुम्हें अच्छे से जानना चाहता हूँ जिस पर AI बोलती है ठीक है पर ये meaningless है जो सुनने के बाद रेंटारो कहता है दोस्तों के साथ fun chat करना और अपने hobby पे काम करना सब meaningful है AI बोलती है फन करना से तुम्हारा academic score नहीं बढ़ जाएगा इसलिए fun करना एकद बेकार है इस पर रेंटारो कहता है score और academy ही सब कुछ नहीं होता है जिसके बाद AI बोलती है जो काम तुम्हारे future को अच्छा ना करे वह सब meaningless और time की बरबादी है रेंटारो कहता नहीं तुम गलत बोल रही हो जिन्दगी में मज़ा करना भी meaningful होता है इसके बाद AI रेंटारों को roast करते हुए बोलती है debate करना भी meaningless और समय की बरबादी है इसलिए मैं यहां से जा रही हूँ अब हम लोग AI के घर का scene देखते हैं जहां उसे रेंटारों की बात याद आ रही थी और जो उसने finger जाओ दिया था इस कलिए बहुत ज्यादा embraceful कर रही थी फिर वह कहती है यह time की बरबादी है और उसके बाद मारकर उठाकर पाई की value लिखने लगती है उसने लगभग दरजनों पेज भर दिया था पाई का value लिखकर इसके बाद वह कहती है यह बहुत बड़ी problem है अब school का scene दिखाया जाता है जहां पर AI बिना emotion के साथ रेंटारों से कहती है मुझे तुमसे प्यार हो गया है जो सुनकर रेंटारों भी कहता है मुझे भी तुमसे प्यार है तो चलो हम लोग date पर चलते है इस पर AI कहती है मुझे नहीं जाना है क्योंकि मैंने ये सोचा था कि तुम मेरे proposal को मना करोगे लेकिन तुमने नहीं किया तो मैं ही इस प्यार को end करूँगी इस पर रेंटारों कहता है हम दोनों ही एक दूसरे को पसंद करते है तो तुम ये क्यों कर रही हो AI फिर से अपना घ्यान देने लगती है कि प्यार मतलब सिर्फ शादी और बच्चे होते है जिसके लिए मैं तयार रही हूँ और टीनेज रोमैंस तो एकदम बेकार होता है अब रेंटारों कहता है तुमने बोल दिया end करने को लेकिन मैं तुम्हें लव करना बंद नहीं कर सकता हूँ इस पर AI कहती है मुझे इस से कुछ लेना देना नहीं है तो रेंटारों उसको एक आइडिया बताता है कि चलो एक डेट पर चलते है अगर मैं एक दिन में तुम्हारा दिल नहीं जीत पाता हूँ तो मैं फिर तुम पर गिव अप कर दूँगा इस बात पर AI भी मान जाती है अब डेट वाले दिन का सीन दिखाया जाता है जहां पर हम रेंटारों को देखते हैं और ये इसका फर्स्ट डेट होता है फिर वहां AI आती है जिसको रेंटारों एम्यूजमेंट पार्क में ले जाता है रेंटारों का प्लैन होता है AI को ये realize कराना कि life में fun करने का भी meaning होता है सबसे पहले वो एक horse ride पर जाते है जहांपर AI उसे illogical बोल रही होती है फिर वो rentaro के हाथ में camera देखती है और उसको भी बकवास बोल रही होती है लेकिन rentaro उसकी picture क्लिक कर रहा होता है अब दोनों haunted house में जाते है जहां rentaro बहुत डर रहा होता है और AI बोल रही होती है सब तो इनसान है तो इसमें डरने की क्या बात है फिर last में वो लोग fairy will में जाते है जहांपर AI कुछ नहीं बोल रही होती है क्योंकि उसको उंचाई से डर लग रहा होता है तब rentaro उसके बगल में आकर बैट जाता है और AI rentaro का हाथ पकड़ रही होती है फिर थोड़ी देर बाद हम देखते है दोनों ने इस तरह से हाथ को पकड़ा होता है और फिर शाम हो जाता है अब rentaro AI को सारे फोटो दिखा रहा होता है और कह रहा होता है कि देखो तुम इसमें कितनी खुश लग रही हो जिस पर AI कहती है तुम्हें कैसे पता कि मैं खुश हूँ सब लोग तो मुझे emotionalless कहते है अब rentaro पूछता है तो बताओ तुम क्या सोचती हो हमारे relation के बारे में इस पर AI कहती है मैंने enjoy किया लेकिन कुछ valuable नहीं मिला इसलिए ये भी meaningless दिन ही था इसके बाद rentaro कहता है ठीक है अगर ये बेकार दिन ही था तो हम सारे फोटो को भी जला देते हैं क्योंकि इसका भी कोई मतलब नहीं है फिर rentaro फोटो को जलाने लगता है तभी AI को हर एक पल याद आने लगते है और वो फोटो को जलने से बचा लेती है अब rentaro बोलता है देखो तुम्हारे पास पहले कुछ खोने के लिए नहीं था इसलिए तुम नहीं डर रही थी लेकिन अब तुम्हारे पास कुछ है जो तुम खोना नहीं चाहती हो और आज के दिन तुमने कुछ पाया जिसको हम वर्ड से डिस्क्राइब नहीं कर सकते है अब हम AI को देखते है जिसके आंक से आंसू आ रहा था जो उसे भी समझ में नहीं आ रहा था इसके बाद रेंटारो कहता है लाइफ में अच्छे पल का मीनिंग होता है और उस पल को जीना ही उसे मीनिंगफुल बनाता है अब AI को भी समझ में आ जाता है और वो बोलती है रेंटारो मैं तुम्हारे साथ रिलेशन्शिप में आना चाहती हूं और रोमैंस से अच्छे पलो को जीना चाहती हूं जो मैंने कभी experience नहीं किया इसके बाद AI रेंटारो को अपनी तरफ घीच कर किस कर देती है और दोनों हाथ पकड़ कर साथ में वहां से जाने लगते है अब सिन शिफ्ट होता है चछत पर जहां रेंटारो सब को AI से introduce कराता है जिसे देखकर कराने गुस्सा नहीं करती है क्योंकि वो भी इस situation से used to हो गई फिर सब लोग रेंटारो से बोलने लगते है हमें भी तुमारे साथ डेट पे जाना है और वो लोग एक swimming pool में जाने का decide करते है इस episode में हम लोग देखते हैं कि कराने water park में जाने के लिए swimming suit खरीदने आई होती है और swim suit देखकर सोच रही होती है कि ये सब मुझ पर अच्छा नहीं लगेगा लेकिन क्या पता रेंटारो को पसंद आ जाए अब हम water park का scene देखते है जहां सारी लड़किया swimming suit पहन कर आती है और वो लोग बहुत ही hot लग रही होती है रेंटारो उन्हें देखने के बाद बोलने लगता है अब मैं आराम से मर सकता हूँ तब ही शिजुका कहती है मुझे माफ कर देना मैं school वाले swim suit पहन कर आ गई क्योंकि मुझे पता ही नहीं था कि water park अलग पहना होता है ये सुनकर रेंटारो उससे कहता है तुम्हें चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है और उसे pat करने लगता है तब ही वहाँ पर कराने आती है जिसे देखने के बाद रेंटारो प्रोसेस नहीं कर पाता है और बोलने लगता है तुम चेंजिंग के बीच में क्यों आ गई अगर कोई तुम्हें नेक्ड देख लेगा तो मैं जी नहीं पाऊंगा तब कराने कहती है मैं इतनी भी पागल नहीं हूँ जो चेंजिंग के बीच में आ जाऊंगी मुझे थोड़ा ठंड लग रहा है इसलिए तुम लोग जाकर मजे करो मैं इधर ऐसे ही घूमती हूँ ये सुनकर रेंटारो कहता है अगर तुम बीमार थी तो तुम्हें हमें पहले बताना चाहिए था ना फिर AI कहती है देखो वहां सनलाइट तुम्हारे बॉडी के लिए बहुत अच्छा रहेगा इस पर कराने शुक्रिया कहकर वहां से सनलाइट में चली जाती है अब हम स्विमिंग पूल का सीन देखते हैं जहां शिजु का ट्यूब के साथ घूम रही होती है वहीं हकारी अपने संतरे को रेंटारों से टच कराने लगती है जिस पर रेंटारों कहता है हकारी तुम ये जान बुझकर कर रही हो न पर हकारी कह रही होती है ये तो पानी के वहाव से हो रहा है अब वहां पर AI आगे आकर अपने संतरे को रेंटारो के हाथ में पकड़ाते हुए बोलती है तुम्हें मेरा फिमाइन अपील कैसा लगा जिस पर रेंटारो शौक होता है ये देखकर हकारी भी अपने संतरे रेंटारो को पकड़ा देती है जिसके बाद रेंटारो के दोनों हाथ में लडडू होते हैं जिसको पकड़े रहने के कारण रेंटारो हैवन में पहुंच जाता है और बेहोश हो जाता है। फिर दोनों लड़कियां उसको स्विमिंग पूल से बाहर निकालती है और बारी-बारी करके रेंटारो को CPR देने लगती है। लेकिन फिर भी वो नहीं उठता है इसलिए दोनों मदद के लिए लाइफगार्ड को बुलाने के लिए जाते हैं। अब दूसरी तरफ हम शिजुका को देखते हैं जो की घूमते घूमते रास्ता भूल गई होती है और लोगों से मदद मांग रही होती है लेकिन कोई सुन नहीं रहा होता है फिर थोड़ी देर बाद उसके ट्यूब में छेद हो जाता है जिसके कारण सिजुका सीमिंग दोनों पर पड़ जाती है और एक परवर्ट गुंडा हकारी के अपर आर्म को देखकर बोलने लगता है अगर किसी लड़की का अपर आर्म सौफ्ट हो तो उसके संतरे का क्या ही कहना है ऐसे ही बोलते हुए वो हकारी के अपर आर्म को पकड़ने जा रहा होता है तब ही AI उ सोचना भी नहीं ये सुनकर AI कहती है ठीक है मैं तुम लोग के साथ जाऊंगा और वो हकारी को बोलती है तुम यहाँ पर फंसी मत रहो और जाकर लाइफगार को ढूंड़ो क्योंकि तुम्हें कुछ हो गया तो रेंटारों को बहुत बुरा लगेगा ये सुनकर हकारी गु लड़कियों की तरफ अपना हाथ बढ़ाने लगता है तब ही रेंटारों बीच में आ जाता है और कहता है अबे साले तु मेरी गर्फरेंड के साथ क्या करने जा रहा था जिस पर वो गुंड़ा कहता है उस लड़की ने मेरे दोस्त का आंक फोड़ दिया है इस पर हकारी बताती है कि उसका दोस्त मेरी आर्म को टच कर रहा था और AI ने मुझे बचाया रेंटारों सिच्वेशन समझ जाता है और कहता है अगर तुम्हें मजा करने का मन है तो चलो मेरे साथ करो तब गुंड़ा कहने लगता है अच्छा ठीक है इन में से जो भी तुम्हारी रेंटारों कहता है ये दोनों ही मेरी गल्फरेंड है जिस पर गुंड़ा यकीन नहीं करता है और कहता है अगर दोनों तुम्हारी गल्फरेंड है तो मेरे सामने किस करके दिखाओ इस पर रेंटारों कहता है ये कोई शो नहीं चल रहा है जो हम तुम्हें कर प्रूफ करके दिखाएं लेकिन लड़कियां तो इसी मोमेंट का वेट कर रही थी, डायरेक्ट दोनों किस करने में लगी होती है, ये सब देखकर गुंडे लोग शौक हो जाते हैं और रेंटारों को गाली देकर चले जाते हैं, अब वहाँ पर कराने भी आ जाती है, और हमें फ्लैश बैक दिखाया जाता है, जहां कराने देख लेती है कि गुंडे लोग लड़कियों को तंग कर रहे हैं, इसलिए वो रेंटारों को जाकर उठाने लगती है, लेकिन वो नहीं उठता है, फिर कराने जब बोलती है कि कोई बाकी गल्फरेंट को छेड रहा है, तो रेंटारों तु अब सारी लड़कियों को शिजुका के बारे में याद आता है, ये बात जानकार रेंटारो पैनिक करता हुआ उसे ढूंडने चला जाता है। हम देखते हैं, शिजुका के मोबाइल का बैटरी खत्म हो जाता है, जिसके कारण वो रोने वाली ही होती है, तभी उसको रेंटार इतनी भीड में मेरी आवाज को पकड़ पाएगा? ऐसा सोचने के बाद शिजुका धीमे से बोलती है, जो रेंटारो सुन लेता है और उसके पास जाता है, और उसे बाहों में उठा कर पुल से निकाल रहा होता है, शिजुका उसे चुपचाप देख रही होती है और फिर अब रेंटारो शिजुका को बाकी सब के पास लाता है और कहता है मैं थोड़ा ब्रेक लूँगा, तुम लोग जाकर मजे करो, इसके बाद वो कराने को कहता है, तुम्हें भी ठंड लग रहा है तो चलो हम लोग ब्रेक लेते हैं, फिर हम रेंटारो और कराने को जूस पीत देखते हैं, जहां रेंटारो कहता है, कराने तुम AI और हकारी के चेस्ट को बार-बार देख रही थी, क्या तुम्हें अंदर confident feel हो रहा है, इसलिए तुम अपना swimming suit मुझे नहीं दिखाना चाहती हो, इस पर वो बहाना बनाने लगती है, कि मुझे सच में ठंड लग रहा है ये सुनकर रेंटारो बोलता है, तो तुम ये melon juice क्यों पी रही हो, जिस पर कराने शांत हो जाती है, अब रेंटारो ग्यान देने लगता है, कि सबकी अलग-अलग beauty होती है, और तुम्हारी भी खुद में एक अलग ही beauty हो, इसके बाद वो कराने के पास जाता है, और towel हटा देता है, जिसके बाद हम swimming suit देख पाते हैं, ये देखकर रेंटारो कहता है, तुम तो बहुत ही beautiful लग रही हो, फिर उसके गले लगकर बोलता है, ये देखो तुम मेरी heart beat भी सुन सकती हो कि ये कितना fast हो गया है, इस पर कराने उसे प्यार भरी आँखों से उसे देखने और पूरे मजे कर रहा होता है, इसी के साथ इनका water park date भी यहीं पर खतम हो जाता है, प्रिसोट 7 की शुरुवात में कि ये ओर फ्यार बोलता है, झजा हो जाता है, झाल बोलता है, झाली कर बोलता है, जदेसे नग खॉवाएंट भात भी सकता भी गईसे इसों कि अच कि अच्षब थाएं़ाएंगगोंसुआटूर भी सुन सकता जtakरा जाएंगोंसुआूदूड़ है, इस औरे जे सरसा हो क झाल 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 और फियर कॉरिडोर में जाने लगता है तब ही उसका सामना हकारी और कराने से होता है जिससे वो भाग नहीं पाता है और पकड़ा जाता है दोनों लड़कियां रेंटारो को इतना प्यार दे रही होती है कि बेचारे का दिमाग ही काम नहीं कर रहा था तब ही दोनों लड़कियां किस जॉंबी के लेंगवेज में लड़ने लगती है तब Renteros को याद आता है कि दोनों पर ड्रगs का असर है लेकिन है तो दोनों हकारी और कराने ही इसलिए वो दोनों को आपस में ही किस करवा देता है और दोनों एक बार किस करने के बाद दुबारा खुद से चालू हो जाते है, फिर Renteros Bears को बतता है कि ये दोनों हमेशा लड लेकिन दोनों एक दूसरे से प्यार भी बहुत करती है, तुम लोग लेजबियन मत समझ लेना। लेकर आ जाओंगी, इस पर रेंटारो कहता है, नहीं वो समझ जाएगी कि मैं उसे डिस्ट्रेक्ट कर रहा हूँ और तुम्हें आकर पकड़ लेगी। फॉर्म में आ जाती है, जिसके कारण लॉकर छोटा पड़ रहा था, और रेंटारो का कुछ और बड़ा हो गया था, इसके बाद कुसूरी AI के पास जाती है, AI पहले तो उसे पहचान नहीं पाती है, इसलिए कुसूरी उसे रस्सी से बांधने का ट्राई करती है, लेकिन और ये प्रोसेस बहुत लंबा नहीं चलता है, वहाँ पर कुसूरी एंटीडॉट पीला देती है, अब यहाँ से सीन शिफ्ट होता है, सारी लड़किया नॉर्मल हो जाती है, फिर सब लोग रेंटारो माफी मांगने लगते हैं, तब हकारी भी माफी मांग ही रही होती है, तब ही उसे कराने के साथ किया कांड याद आता है, इसलिए वो एक्टिंग करने लगती है कि मुझे और कराने को तो कुछ याद ही नहीं है, अब हम कुसूरी को देखते है, जो की रोने लगती है और सबसे माफी मांगने लगती है कि मेरे ड्रग्स के कारण तुम लाएग बन गए, तब रेंटारो कहता है, लेकिन तुम्हारे ही ड्रग्स ने ही सब लोगों को ठीक भी किया है, इसलिए तुम ड्रग्स बनाती रहो, क्योंकि जितना तुम ड्रग्स से प्यार करती हो, उतना मुझे तुम से प्यार और होता है, ये लाइन सुनने के बाद तो कौन नहीं पिगलेगा कुसुरी भी बोलती है आई रियली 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 लव यू और फिर माहौल बन जाता है और ये एपिसोड यहीं पर खत्म हो जाता है। फिर रेंटारो पाटिसिपेट करने के लिए एक टीम बनाता है जिसका नाम वो रेंटारो फैमिली रखता है। फैमिली बहुत इंप्रेस हो जाती है। अब कराने यहाँ पर बाइकर गैंग की लीडर को रोक रही थी। लेकिन उसके टीम मेट अपने फ्लैक से टॉर्नेडो बनाकर बुके को अपनी तरफ कर लेते हैं और सब को लगता है अब बाइकर गैंग ही जीतेगी। लेकिन तभी यहाँ पर शिजुका की एंट्री होती है जो फ्लैक को पैरासूट बनाकर हवा में उड़ रही थी। और उसने बुके को पकड़ लिया होता है। लेकिन फ्लैक छोडने के कारण वो नीचे गिरने लगती है तब सारी लड़कियां अपने संतरे को एयर बैक की तरह इस्तमाल करती हैं और फिर रेंटारो उसे बचा लेता है और ऐसे ही वो लोग ये कमपटीशन जीत जाते हैं। अब हम दुसरी तरफ कराने को देखते हैं जो बाइकर गैंक की लीडर को लड़ने के लिए शुक्रिया बोल रही थी क्योंकि लड़ने के कारण कराने शिजुका के बचाने वाली जगह पर नहीं थी और ये मोए मोए होने से बच गई। पहले चूज करने को कहती है लेकिन AI बोलती है हम सब साथ में ही सिलेक्ट करेंगे जिसके कारण हकारी का प्लैन फैल हो जाता है। फिर हकारी सब को साथ में फोटो सूट का सजेस्ट करती है जिसके बाद हम देखते हैं सब लोग साथ में फोटो सूट करवाते हैं। तो इवेंट के मैनेजर बताती है कि हकारी को कुछ अर्जंट काम याद आ गया था इसलिए वो चली गई अब अगले सिन में हम रेंटारो को हकारी के घर के पास देखते हैं और हम हकारी का घर भी देख पाते हैं जो कि बहुत ही बड़ा हवेली होता है रेंटारो हकारी का नाम चिला रहा होता है तब ही खिड़की से हकारी आ जाती है जिसको देखने के बाद रेंटारों बोलने लगता है मुझे बताओ तुमने अचानक से ब्रेकप क्यों किया जिस पर हकारी लैंड लाइन नंबर से फोन करके बोलती है कि तुम मेरे चकर में मजनू मत बनो और मूव आन कर लो लेकिन रेंटारों तो मजनू भाई है इसलिए वो हकारी से कहता है बकवास मत करो और सच-सच बताओ की प्रॉबलम क्या है जिसके बाद हकारी बता ही देती है कि उसकी मॉम को रेंटारों के हरीम के बारे में पता चल गया है इसलिए वो हकारी का स्कूल भी चेंज करा रही है इसके बाद हकारी आगे बता ही रही होती है कि तभी उसकी मॉम खिड की बंद कर देती है और रेंटारों से फोन पर कहती है अबे छोटे चुहे तु मेरी बेटी से दूर रह और फोन काट देती है, फिर वहाँ पर सिक्योरिटी गार्ड आ जाता है और रेंटारों को रियलिटी चेक देता है कि तेरा जैसा नल्ला बच्चा कुछ नहीं कर सकता है। तब ही उसकी नजर जमीन पर फोर लीफ फ्लावर पर जाता है और उसमें हिम्मत आ जाता है। मैं भी तुम्हारे साथ जाऊंगी। फिर सब लोग बोलने लगते हैं हाँ हम भी हकारी को उदास नहीं देख सकते हैं इसलिए हम भी तुम्हारे साथ चलेंगे। इस एपिसोड की शुरुवात में रेंटारो और उसकी लड़कियां रात को हकारी के घर में चोरी छूप के घुस गए होते हैं। फिर रेंटारो हकारी को फोन करता है लेकिन फोन बंद होता है इसलिए वह एक बॉल उसके रूम में फेकता है पर बॉल अंधेरे में ही खो जाता है फिर सब लोग उसे ढूडने लगते हैं तब उस बॉल से एक बिल्ली खेल रही होती है जिसको सारी लड़कियां पकड़े जाती है और उसे अपने साथ डिस्ट्रैक्ट कर देती है अब यहां से सब लोग डोर के पास जाते हैं और AI अपना दिमाग लगा कर पेट डोर से गेट को खोल देती है लेकिन इसी कारण उसका फिंगर भी डैमेज हो जाता है जिसे देखकर रेंटारो बैंडेज लगाता ह इस पर सब लोग बोलने लगते हैं तुम्हें खुद को इतना फोर्स करने की जरूरत नहीं थी तब AI को याद आता है कि कैसे हकारी ने उसे गुंडो से प्रोटेक्ट किया था इसके बाद जब सब लोग अंदर जाते हैं तो उन्हें एक बहुत बड़ा कुता दिखता है ज लोग अपने से बहुत कमजोरों को प्रोटेक्ट करते हैं जिस पर सब लोग कहते हैं हाँ हमारी शिजुका तो है सबसे कमजोर इसके बाद कुसूरी शिजुका की तरफ एक बेहोशी वाला मेडिसन फेकती है जिससे वो कुता बेहोश हो जाता है इसके बाद सब लोग कॉर इसके बाद AI दिमाग लगाती है कि सीलिंग पर बहुत कम रेस है और फिर सब लोग कराने को घूरने लगते है इसके बाद हम देखते है की कराने और रेंटारो हाफ 669 पोजिशन में सीलिंग पर चढ़ने लगते है फिर दोनों रेस का ऐसे ही चल कर पार कर रहे होते है तब ही रेंटारो कराने के पेट को टच कर देता है जिससे कराने का बूरा हाल था लेकिन फिर भी दोनों रेस को पास कर जाते हैं इसके बाद रेंटारो बाकी लड़कियों को कहता है कि तुम लोग जाकर बाहर छुप जा हम लोग हकारी को बचा कर वापस आएंगे। हकारी की मौम का नाम पता चलता है, जो की हहारी हनाजोनों होता है, हहारी बोलती है, हम लोग पहली बार face to face मिल रहे हैं रेंटारो। पहले तो ये बताओ कि तुम्हारी आँखों को क्या हुआ है, कोई special ability है क्या, जिस पर रेंटारो बोलता है, नहीं कुछ special नहीं है, बस लड़कियां देखकर प्यार में गिर जाती है, इसके बाद रेंटारो सोचने लगता है, कि मैं हकारी को भगाने में नाकाम रहा, तो मु मैं जब 13 साल की थी, तब मैंने हकारी को जन्म दिया, तुम्हें क्या लगता है, मैंने ऐसा क्यों किया, रेंटारों बोलता है, सायद आपको बच्चे बहुत पसंद होंगे, इस पर हाहारी कहती है, नहीं मैं जिस से प्यार करती थी, वो बीमार था, और जल्दी ही मरने वा लेकिन मेरे अंदर आज भी वो खालीपन है, जो हकारी के बाद भी नहीं भरा, और मैं नहीं चाहती हूँ कि ये चीजें हकारी के साथ भी हो, जिसका बॉइफरेंट फाइव टाइमर है, वो हकारी को घंटा खुश रखेगा, आप तुम्हें पता चल गया होगा रेंटारो की आँखे ठिक हो जाती है, और फिर कुछ unexpected होता है, यहाँ पर हाहारी और रेंटारों की आँखे मिलती है, और दोनों को जोर से जटका लगता है, साथ में हम viewers को भी बहुत बड़ा जटका लगता है, अब हम कराने को देखते हैं, जो हाहारी का परपोजल सुनने के बाद शौक होती है, फिर वो रेंटारों को देख कर और भी हैरान होती है, जो हाहारी के प्यार में पढ़ चुका होता है, इसके बाद हाहारी होश में आकर बोलती है कि वो रेंटारों और हकारी का प्यार कभी स्वीकार नहीं करेगी, लेकिन रेंटारों कहना जारी रखता है, ज इसके बाद हाहारी रेंटारो को उस पर बैठने के लिए कहती है। लेकिन रेंटारो कहता है मुझे इस मशीन पर भरोसा नहीं है। इस पर हाहारी सुझाव देती हैं कि मशीन को सही साबित करने के लिए पहले कराने चेर पर बैठेगी। इसके बाद हाहारी कराने से पहला सवाल पूछती हैं कि तुम्हारा कप साइज क्या है, जिससे कराने का लोल हो जाता है, फिर हाहारी सीरियस सवाल पूछती है कि क्या वो रेंटारों से प्यार करती है, कराने कहती है कि हाँ वो रेंटारों से प्यार करती है, लेकिन मशीन बताता है कि वो जूट बोल रही है, ये सुनते ही रेंटारों को emotional damage लगता है, इस पर कराने कहने लगती है, ये मशीन ही पास कर रहा है और वो बार-बार ट्राइ करती है, लेकिन मिशन हर बार वही रिजल्ट दे रहा था, फिर आखिर में कराने बोलती है कि वो रेंटारो से रियली, रियली, रियली लव करती है, जिससे मशीन ये आंसर सही बताता है, और इसी के साथ रेंटारो को मशीन पर भरोस अब रेंटारो उस मिशन पर बैठ कर बताने लगता है कि वो हकारी को कीतना प्यार करता है और वो उसे जिन्दगी में कैसे खुश रखेगा जिस पर मशीन भी रिजल्ट में सच दिखाता है जो देखकर हाहारी भी शौक होती है और वो खुद को हारता देखकर कहती है कि ये लाई डिटेक्टर मशीन सिर्फ एक मशीन है और इससे कुछ साबित नहीं होता है तब ही एक मेड भयानक खबर लेकर कमरे में घुसती है कि हकारी खिडकी से बाहर कूदने जा रही है इस पर कराने दोड़कर हाहारी का गला पकड़ लेती है और सारे गार्ड्स को अपनी जग लेकिन कराने गला छोड़ ही नहीं रही थी इसके बाद हम हकारी की तरफ का सीन देखते है जहां वो खिडकी के बाहर खड़ी होती है ये देखकर बाहर से बाकी लड़कियां उसे वापस जाने को कहने लगते हैं तब ही वहां रेंटारो आकार कहता है कि सब कुछ ठीक हो ग रहेंगे तब तक उसकी माँ उनका पीछा करती रहेंगी और उसके कारण रेंटारो कभी खुश नहीं रह पाएगा तब रेंटारो उसे चिलाते हुए कहता है कि अगर वो ऐसा सोचते हैं तो उसे कूदना नहीं चाहिए क्योंकि अगर वहीं उसके आसपास नहीं होगी तो तो वो सोच भी नहीं सकता कि वो अपनी जिंदगी कैसे जीएगा। इसके बाद वो हकारी से वादा करता है कि जब तक वो उसके साथ है, चाहे वह कहीं भी जाए, वह खुश रहेंगे। तब ही वहाँ हाहारी और कराने आ जाते हैं और वो रेंटारों को गिरता देख कर उसे बचाने जाते हैं, लेकिन तब तक दोनों नीचे गिर जाते हैं। रेंटारों गिरते हुए भी हकारी को प्रोटेक्ट करने का सोचता है और दीवार से छलांग मार कर फुल में खुद ज जिससे दोनों को कुछ नहीं होता है। अब हम कुछ देर बाद का सीन देखते हैं। मैंने कहा था, मैं हकारी को हमेशा प्रोटेक्ट करूँगा, चाहे मुझे मरना भी पड़े। ये सुनते ही हाहारी को रियलाइज हो जाता है कि रेंटारो बहुत ही अच्छा पार्टनर है। और दोनों मोमेंट में खोने ही वाले थे कि कराने और हकारी उन्हें शांत कराते हैं पर हाहारी तो रेंटारो को अपने गले से ही लगा लेती है। अब यहां से सीन कट होकर हमें बाथ हाउस का देखते हैं जहां हम सबसे पहले कराने को देखते हैं फिर हम बाकी सबको देखते हैं। जो अपने संतरे दिखा कर फ्लेक्स मार रहे थे तो यह सब देखकर कराने वहां से बाहर भाग आती है और वो रेंटारो के पास आ जाती है जो उसके कमर को देखकर शर्मा रहा था। इस पर कुसूरी कहती है अगर तुम्हें इतना अच्छा लगा है तो मैं और शिजुका तुम्हें किस कर देते हैं और दोनों रेंटारो को किस करती है जिससे रेंटारो तो उपर ही जाने लगता है इसके बाद हाहारी किचन में जाने लगती है तो रेंटारो भी उसकी मद किया और खुद को बहुत रोक कर रखा है और वो उसे बिस्वास दिलाते हुए बोलता है अभी फन करने के लिए हमारे पास बहुत समय है ये सुनकर हाहारी कहती है अब मुझसे कंट्रोल नहीं हो रहा है रेंटारो इसलिए आज तुम मेरे रूम में आ जाना ऐसा कहने के साथ ही ये एपिसोड खत्म हो जाता है इस एपिसोड की शुरुवात में हमें देखने से लगता है कि रेंटारो और हाहारी सेक्स कर रहे होते है पर असल में रेंटारो बस मसाज कर रहा होता है और दुसरे कमरे में सब लोग कार्ड्स खेल रहे थे तभी कराने कहती है दोनों को बहुत देर हो गया है, अभी तक पानी लेकर नहीं आये है, हकारी इस पर घबराते हुए बोलती है, कहीं दोनों कुछ कांड तो नहीं कर रहे हैं। तभी सभी को एक आवाज सुनाई देता है और सब भागते हुए वहाँ पहुचते हैं और रेंटारों को लड़की की ड्रेस पहने देखते हैं जिससे गर्ल्फ्रेंड्स को बहुत बड़ा जटका लगता है और वे सभी रेंटारों को क्यूट बोलने लगती हैं। अपना ऐस रेंटारों को अपने गले से लगा कर किस करती है और उसको होश आ जाता है। इसके बाद रेंटारों शर्माते हुए नहाने के लिए चला जाता है। उसके जाते ही हकारी और हाहारी किसी चीज के लिए तैयारी करना शुरू कर देती है। ये देखकर कराने उन से पूचती कि वो क्या करने जा रहे हैं, इस पर दोनों कहते हैं, of course हम रेंटारों को नहाते हुए देखने जा रहे हैं, जिस पर कूशुरी और AI भी कहती है कि वह भी जाएगी, पर शीजुका ये करने से सब को मना करने लगती है, जिस पर सब लोग उसको एक ब्लैंकेट में बांध कर र देखने के लिए भाग जाती है, अब सीन चेंज होता है और हम रेंटारों को नहाते हुए देखते हैं, दुसरी तरफ कूशुरी खिडकी से लटके हुए रेंटारों को देखने जाती है, लेकिन कूशुरी को फौग की वजह से कुछ दिखाई नहीं देता है, और वो इसके बाद हम बाकी गर्ल फ्रेंड्स को देखते हैं, जिनका पहला प्लान फेल हो गया था, जो अब दूसरा प्लान बनाती है, जिसमें वो छट के ठीक नीचे वाले जगह पर जाएंगे और रेंटारों को नहाते हुए देखेंगी, इसके बाद सब लोग अंधेरे में र सारी लड़कियां चिलाने लगती है, ये आवाजें सुनकर नीचे रेंटारों भी चिलाने लगता है, दूसरी तरफ हम शीजुका को देखते हैं, जिसके सामने सीधियां थी और उसको नीचे जाने में डर लग रहा था, तब ही वहाँ डॉग आ जाता है, जिसकी आवाज क शौकर होकर शिजुद का नीचे गिर जाती है, और बहुत तेजी से घूमते हुए आगे जाती है, साथ ही उसका ब्लैंकेट भी खूल जाता है, और वो बाथ हाउस के पुल में गिर जाती है, जहां रेंटारों नहा रहा था, ये देखकर रेंटारों को लगता है कि पानी म से कोई भूत बाहर आ रहा है, जिससे घबराकर वो स्टूल से नीचे गिर जाता है, लेकिन वो देखता है, वो असल में शिजुद का है, जो रो रही थी, इस पर वो उससे पूछता है कि क्या वो ठीक है, और इसी तरह रेंटारों का तॉलिया नीचे गिर जाता है, और वो अपना ड्रैगन शिजुका के सामने रिवील कर देता है, जिस देखकर शिजुका बेहोश होकार पानी में गिर जाती है, इसके बाद रेंटारों उसे बाहर लेकर जाने लगता है, तब ही वो अपने सामने सभी लड़कियों को देखकर कहता है, कि तुम लोग यहां बाहर क कर रही हों, जिस पर वो लोग कुछ बोल नहीं पाती है, और बहाना बनाने लगती है, तब रेंटारों सब कुछ समझ जाता है, और सब को लेक्चर देने लगता है, अब अगले सीन में सब लोग फिर से कार्ड खेलने लगते है, तब ही हाहारी को कुछ याद आता है, और वो कमरे से बाहर चली जाती है, रेंटारों उसके उदास चहरे को देख कर समझ जाता है और उसके पीछे-पीछे चला जाता है और वहाँ देखता है कि हाहारी किसी के फोटो के सामने बैठी है। दोनों प्रेयर करते हैं। इसके बाद रेंटारों हाहारी से पूछता है कि तुमने कहा था, कि तुम्हें अकेले रहने का बहुत बड़ा रिग्रेट है, तो तुम्हारे हस्बेंड के जाने के बाद तुम्हें बहुत लड़कों ने परपोज किया होगा, लेकिन तुमने सिं प्यार में गिर गई और ये मुझे बहुत गलत लग रहा है। इस पर रेंटारों उसे जोर से पकड़ता है और कहता है कौन कहता है तुम किसी के जाने के बाद फिर से प्यार नहीं कर सकते हो। कौन कहता है किसी और को प्यार करना मतलब तुम्हारा प्यार दुसरे के लिए फ अच्चा है तो बाकी चीजें माइने नहीं रखती और वो रेंटारों के गले लग कर उसे परपोज कर देती है और उसे किस करने को कहती है फिर हम एक फ्लैश बैक देखते हैं जहां हाहारी का फर्स्ट लव उससे कह रहा होता है कि तुम अपना फर्स्ट केस उस परसन के बाकी सब आर्टी फिशियल तरीके से हुआ था और हाहारी के साथ जो रियल कांड है वो सब हमारा रेंटारों ही कर रहा है और करेगा भी अब हम रात का सीन देखते हैं जहां सब लोग सो रहे थे तब ही हकारी अपने जगह से उठकर रेंटारों के पास चली जाती है ये कर रेंटारों के साथ अब गहरी रात का सीन दिखाया जाता है जहां रेंटारों उठकर देखता है कि हकारी और कराने आपस में लगे हुए है फिर वो कमरे से बाहर हॉल में चलने लगता है तब ही उसकी नजर एक ब्लू बाल वाले लड़के पर जाती है और वो कहता है ये त तुम्हें सब कुछ explain करना होगा इस पर रेंटारों कहता है ठीक है डैड मैं आपको समझाता हूँ जिस पर डैड कहते है पहले तो डैड बोलना बंद करो फिर वो शौक होकर बोलते है क्या तुम्हें मुझसे डर नहीं लग रहा है थोड़ी देर पहले तो तुम बहुत ड इस पर रेंटारों बोलता है मैंने आपके बारे में हहारी से सुना है और मुझे लगता है आप kind और अच्छे person है जिस पर डैड भी एक лंभी सांस लेकर बोलता है मैं इधर ये बोलने के लिए तयार बैठा था कि हकारी और हहारी का अच्छे से खयाल रखना वरना मैं तु उनको 16 साल तक देखा है और तुम ही ही पहले लड़के हो जो उनके लिए बेस्ट है और मैं तुमको थैंक्स करना चाहता हूँ जो तुमने हहारी के दिल से मेरे दिये गए दर्द को मिटा दिया रेंटारो बोलता है मैंने बस वही किया जिससे वो लोग खुश हो सकते थे डै जैसे कि अब से हाहारी मेरी है इस पर रेंटारो उनके थैंक्स करता है कि आपने मेरे जन्म से पहले हाहारी को खुश रखा ऐसा सुनते ही डैड को शांती मील जाती है और वो जाते हुए कहते है तुम इतने अच्छे लड़के हो मुझे यकीन है तुम उन दोनों का लाते हुए कहता है कि आपने वादा किया था कि हम दोनों साथ में ध्यान रखेंगे, इसी के साथ रेंटारों जागता है तो उसके पास बिल्ली होती है और सुबह हो गया होता है। अब दूसरी तरफ हम रेंटारों को देखते है जो लंच ब्रेक में हहारी से मिलने आया था लेकिन उसे मैट बताती है कि वो तो आज स्कूल गई है जिस पर रेंटारों खुद से बोलता है भाग रेंटारों भाग शारी लड़कियां वेट कर रही होगी इसी के साथ सीजन व स्टार्ट करेंगे